आइए दोस्तों, मैं आज आपको बताता हूँ Realme C11, C12 और C15 में जो न्यू अपडेट आई है इसमें क्या क्या बॉक्स आया है। मेरे को बहुत सारा कमेंट आया realme c11 से रिलेटेड और realme C12 से रिलेटेड भी। यहाँ देखिए मनोज कुमार का अपडेट के बाद स्क्रीन ब्लैक हो गया है और राहिल का है अपडेट की देने के बाद मोबाइल स्लो हो गया है। इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है जो कि मैं वीडियो में दिखाया भी था कि मोबाइल स्लो हो गया था और बहुत सारे लोगों का हैंगिंग hanging problem भी आने लगा है। यहाँ देखिए सुभाना का है, आपका क्या हुआ, अपडेट सही है लेकिन मैं अपडेट किया हूँ तो अभी तक फ़ोन खुल नहीं रहा। उसका नीचे लिखा मेरा प्रॉब्लम सॉल्व कीजिए, सुधीर का है ऑप्शन। इस तरह का बहुत सारे लोगों को इस अपडेट के बाद, न्यू अपडेट के बाद प्रॉब्लम आ रही है। यहाँ देखिए प्रमोद लिखा हुआ है कि फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है अपडेट करने के बाद, और नीचे लिखा ओम सिंह का सेम प्रॉब्लम मुझे भी आ रही है, रिप्लाई उनको चाहिए कि रिप्लाई दीजिए, तो मैंने सबका रिप्लाई दिया है और मैं आपको इस वीडियो में भी ऐड किया हूँ। यहाँ देखिए आरिफ का है, भाई फ़ोन बहुत हैंग हो रहा है, लैग हो रहा है, क्या करे सोल्यूशन बताओ। हाँ realme c11 update के बाद स्लो हो गया है, इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है, फ़ोन स्लो हो गया है, फ़ोन बहुत लोगों का अपडेट के बाद ऑन नहीं हो रहा है। और यहाँ देखिए न्यू अपडेट जो मैं कर चुका हूँ मेरे फ़ोन में 11-A.81, और बहुत सारे लोगों को हैंगिंग का प्रॉब्लम आने लगा है। तो ये अपडेट एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के बाद यहाँ देखिए ये प्रॉब्लम बहुत आ रहा है ब्लैक स्क्रीन का, उसके बाद सुमित का था और यश पटेल का, वो कॉलिंग का प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गया है, लेकिन ये न्यू जो प्रॉब्लम आई है इसका सोल्यूशन बताइए। न्यू प्रॉब्लम आ गई है हैंगिंग का, फ़ोन स्लो हो गया है, बैटरी बैकअप भी ख़राब हो गई है। मैं खुद यूज कर पा रहा हूँ बैटरी बैकअप का, बहुत लोगों का मतलब किसी का भी कमेंट नहीं आया है, लेकिन मुझे खुद लग रहा है कि बैटरी बैकअप भी इसकी ख़राब हो गई है। जब ये न्यू फ़ोन था तो बैटरी बैकअप अच्छी थी, अपडेट के बाद बैटरी बैकअप का भी प्रॉब्लम आ गया है। तो अगर यहाँ देखिए पंथर पका है, फ़ोन स्लो हो गया है और जब मैं यूट्यूब चलाता हूँ तो फ़ोन की जो स्क्रीन है वो अपने आप बंद हो जाती है, ऑफ हो जाती है, फिर उनको बटन दबा के चालू करना पड़ता है। तो इस तरह की प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों को आ रही है। अगर आप रियलमी के कोई भी सदस्य देख रहे हैं तो बहुत जल्द इस फ़ोन में अपडेट दीजिए 11, 12 और 15 में, और इस अपडेट का प्रॉब्लम को सॉल्व कीजिए कि यहाँ देखिए बैटरी का ही प्रॉब्लम इसमें आने लगा है, जो कि मैं मेरी तरफ से बता रहा हूँ आप लोगों को। तो प्रॉब्लम को सॉल्व कीजिए और आप जितने भी रियलमी यूजर्स हैं इन वीडियो को इतना शेयर कीजिए और वायरल कीजिए कि रियलमी के किसी भी सदस्य के पास जाए। और यहाँ देखिए लिखा हुआ विनाश का कि जनवरी में अपडेट आएगी क्या, तो मैंने हाँ का जवाब दिया है। बहुत जल्द अपडेट आएगी। अगर आप लोग इस वीडियो को सपोर्ट करेंगे, वायरल करेंगे और रियलमी के अधिकारी तक भेज पाएंगे तो उन लोगों को देखने के बाद पता चलेगा कि इस अपडेट में क्या-क्या प्रॉब्लम आई है। उसके बाद वो अपडेट का जो प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेके आएंगे। तो यहाँ देखिए कृष्णा का है कि फ़ोन एक बार रीसेट करने के बाद एक बार रिफ्रेश कर लो, अपडेट थोड़ा मतलब प्रॉब्लम थोड़ी सॉल्व हो जाएगी। तो ऐसा करके।